नमस्कार दोस्तों स्वागत है आप सभी का यूटूब चैनल एसकलेपियस आयरुवेदा में दोस्तों आज के सेशन में हम बात करेंगे एडवलूपील कंपनी के एक ऐसे प्रोड़क्ट जिसकी जरुवत सभी लोगों को है जो बॉडी सर्विसिंग एजेंट के नाम से भी जाना जाता है ये डेली निट्स आयरुवेदिक प्रोड़क्ट है प्रोड़क्ट का नाम है इम्यूनोडॉक्रस इम्मीनोडॉकरस क्या है? इम्मीनोडॉकरस के कमपोजीशन के बारे में इम्मीनोडॉकरस के क्या फाइदा है? इसे कैसे इस्तिमाल करना है? और इसे इस्तिमाल करते समय कौन-कौन सी सावधानिया इत्यादी भी स्वयोपे हम चर्चा करेंगे तो आईए दोस्तों हम चर्चा करते हैं सबसे पहले हम बात करेंगे इमीनोडोकरस क्या है तो दोस्तों ये एक डेली नीट्स अईरुवेदा है जिसे AWPL, एसकलेपियस विलनेस कंपनी के द्वारा बनाया गया है ये हमारी बाड़ी को इंटर्नली क्लीन करता है और साथ ही बाड़ी की सर्विसिंग का भी काम करता है इसलिए इसे बाड़ी सर्विसिंग एजेंट भी कहते हैं यदि इसके इंग्रिडेंट्स की बात करें तो इसमें बालों तथा तवचा को सही करने के लिए एलोवेरा है, वायू विकार पाचन को सही करने के लिए त्रिफला और जिंजर है, सर्दी कहसी इत्यादी को ठिक करने के लिए तुलसी और मुलेठी है, इमनिटी को बूष्ट करने के लिए अपल है पुरानवा है किसी भी तरह का विकार इत्यादी को सही करने के लीए इस के अलवा भी इसमें बहुत सारे इंग्रिडन्ट्स हैं हम सभी इंग्रिडन्ट्स का एक एक करके आपको नावदाएते हैं जैसा कि आप इस पर देख रहे हो एलोवेरा त्रिफला कोकुम तुलसी जिंजर गिलोवय असुगंधा पुनर्नवा मुलेठी और एपल इन सभी को मिलाकर बना है एडेवलूपीयल का इम्मीनोडॉक्रस इसके बेनिफिट्स की यदि हम बात करें इम्मीनोडॉक्रस का इस्तेमाल, साइनस, अस्थमा, किसी भी प्रकार की अलर्जी, सरदी, खासी, जुखाम, भूख न लगना, इम्मूनिटी को बढ़ाने के लिए इसका इस्तेमाल किया जाता है यदि इसके इस्तेमाल की तरीकों के बारे में बात करें तो 15-20 ml खाना खाने के एक घंटा बाद इसको यूच करना है दोस्तों इसकी सावधानियों के बारे में हम बात करेंगे इम्मिनोडॉक रस्त लेते समय जब हम इसको यूच कर रहे हैं तो इस समय कुछ सावधानिया है जो हमको बरतनी ही चाहिए सही रिजल्ट के लिए इसके बोतल को खुलने के बाद एक महिना के अंदर में इसको इसको इस्तमाल कर लेना है जब हम इसका इस्तमाल कर रहे हैं तो ज़्यदा खटे पदार्थ जैसे अचार हुआ, इमली हुआ, निम्बू हुआ इत्यादी का सेवन नहीं करना है ठंडे पे पदार्थ का भी सेवन नहीं करना है इसका इस्तमाल करते समय दिन में तीन से चार लिटर पानी का सेवन जरूर करना है पांच साल से कम उम्र के यदि बच्चा है तो इसको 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 इस्तमाल ना कराए गरवती महिलाए या इस्तन पान करवाने वाली महिलाए इसे इस्तमाल न करें यदि करना भी है तो चिकित्सक का परमर्स आवर्स से ले लें दोस्तों आई होप आपको इम्मीनो डॉक से रिलिटेड जनकारी अच्छी लगी हो इस सेशन में हमने इसके कमपोजीशन इम्मीनो डॉक रस क्या है इन सारी सीजो के बारे में तथा इस्तमाल करने का तरीका क्या सावधानिया इन सारी सीजो को बताए तो मिलते हैं दोस्तों अगले वीडियो में नई जनकारी के साथ धन्यवाद